उत्तर परदेश अरीना सेवा चैन आयोग की उसे होने वाली P.E.T. परिच्छा केंद्र हैं वो बार परबावित इलाकों से संबंद रख रहे हैं जिसको लेकर के आयोग ने परिच्छा केंद्र बदलने का निन्य लिया है और जो आपके परिच्छा केंद्र बदले उनकी सूची मंगलवार अर्था 17 अगर्ष तक आपकी जारी कर दी जाएगी साती साथ यदि परिच्छा तिथी में कोई परिवर्तन होगा तो वो भी आपको जो है अंतिम सूचना के द्वारा 17 अगर्ष को जो है नोटिस के माधियाम से जानकारी दे दी जाएगी हाला कि आयोग का निर्णर यह है कि परिच्छा जो है तैस समय पर 24 अगर्ष को ही कराई जाई दोनों पालियों में लेकिन यदि फिर भी इसकी तैयारी को लेकर के क्योंकि परिच्छा के इंदर जो है बदले जाएंगे और सेंटर की ववर्ष्था यदि नहीं हो पाती है है समय तक तो परिच्छा केंडर में जो है बदलाओ के साथ साथ आपकी तिथी में भी बदलाओ हो सकता है लेकिन यह है कि तिथी जो है आपकी ज्यादा दूर नहीं जाएगी जदि 24 अगर्ष को भी नहीं होता है तो अगर्ष माह में ही यह एक्जांस आपका होगा चाहे अंतिम सपता के किसी भी दिन आपका हो जाए तो अच्छी तयारी रखेगा मजबूत तयारी रखेगा और यहाँ पर जो है आयोग नहीं निदेश भी दिया है कि जो भी आपकी यहाँ पर भरती पूरी होगी वो दिसंबर तक कर दी जाएगी जिसमें लेकपाल की भरती जो जो उत्तर परदेश सब इंस्पेक्टर की भरती परिक्षा के लिए और UPHC की PET परिक्षा के साथ साथ अन्य कॉम्पेटेटिव एक्जाम्स के लिए काफी महत्यफून कोश्चनों का संग रहे है और यहाँ से आप जो है डिस्क्रिप्स बोक्स और कमेंट बोक्स से लिंक पर जाकर के आसानी से इन टेस्ट को कवर कर सकते हैं क्योंकि बहुत ज्यादा फाइदमन आप लोगों के लिए अंतिम दिनों में ट्रैक्टिस करना होता है बात करें लेकपाल भरती के संबंद में जो निदे दिया गया है आयोकियों से तो उसमें जानकाई दी गई है UPHC क के द्वारा जो तै आपके मानक हैं उसको लेकर के भरती यहां पर पूरी कराये जाएगी दिसंबर तक और पीटी के बाद की जो आपका कलेंडर में टाइम दिया गया है उन्हीं तै समय के अंतर पर यह जो है भरती होंगी तो आयोक ने सक निदे दिया है और पिछली रंब करी 2022 का यहां पर आप लोगों के लिए टाइम दिया है तो दोस्तों आसा करता हूं वीडियो के मार्जम से कुछ मैत्तपून जानकारी आपको मिली होगी यदि चैनल अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब बर लें क्योंकि ऐसे वीडियो हम आप लोगों के लिए लाते करता हूं